Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, आज हम बात करने वाले हैं class 10th pol science civics की और कंटिन्यू रखेंगे हमारी class 10th SST social science की Most Important Questions की सीरीज़ को। ये जो हमारी Most Important Questions की सीरीज़ है, इस सीरीज़ में हम chapter wise Most Important Questions आपके साथ शेयर करते हैं। देखिए, जब आप चैप्टर को कर लेते हो, उसके कंसेप्ट को क्लियर कर लेते हो, उसके बाद आपको कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस की नीड होती है, ठीक। इसके साथ साथ कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जो बहुत लेट जा करके अपनी स्टडी के ऊपर फोकस करते हैं, तो उनको डायरेक्ट ऐसे Most Important Questions है उनकी नीड होती है कि कहीं से ऐसा कुछ आइडिया लग जाए कि कौन से कंसेप्ट है, कौन से टॉपिक है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके साथ साथ हमें जब टेन ईयर्स की बात करते हैं ना कि टेन ईयर्स के क्वेश्चन पेपर को उठा लीजिए, तो वो ईजिली अवेलेबल नहीं हो पाते या फिर हमारे पास उतना टाइम नहीं होता। तो नीड होती है कि कहीं से हमें आइडिया लग जाए कि कौन से क्वेश्चंस है जो लास्ट टेन ईयर्स के बोर्ड एग्जाम में पूछे गए हैं चैप्टर वाइज। तो वो सारी की सारी जो रिक्वायरमेंट है वो इस सीरीज़ के थ्रू हम आपके साथ शेयर करें, यानी कि उस रिक्वायरमेंट को हम पूरा करने की कोशिश करें। यहाँ पे Most Important Questions भी आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ लास्ट टेन ईयर्स में जो Most Important Questions रहे हैं जो या फिर जो आपके लास्ट टेन ईयर्स में बोर्ड एग्जाम में पूछे गए उन क्वेश्चंस को आपके साथ हम शेयर करें। इसके साथ साथ ईजी लैंग्वेज में आंसर्स आपके साथ शेयर किए जाते हैं कि किस तरीके से आपको आंसर लिखना है, यानी कि मॉडल आंसर भी आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं। ओके, जब हम बात करते हैं कि जो रिवीजन करेंगे तो रिवीजन के लिए ज़्यादातर स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि हेल्प बुक की तरफ जाते हैं कि चलिए हेल्प बुक ले लेते हैं और उसके थ्रू रिवीजन करेंगे, और वो काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है। कंफ्यूजिंग क्यों होता है कि एक चैप्टर, कोई भी चैप्टर उठा लीजिए, उसमें आपके मिनिमम 200 टू 300 के आसपास क्वेश्चंस दे दिए जाते हैं। ओके, अब 200 क्वेश्चंस लगा दीजिए पर चैप्टर की अगर बात करेंगे तो आपके थाउजेंड्स ऑफ क्वेश्चंस हो जाएंगे। अब इतने सारे क्वेश्चंस, अब उसमें भी कंफ्यूज कि क्या करना है क्या नहीं करना, और जब आप उसको रिवीजन के लिए जाओगे तो कन्फ्यूजन और ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि एक ही क्वेश्चन जब दूसरी बार पूछा जाता है उसकी लैंग्वेज जो थोड़ी सी चेंज होती है कि मीनिंग सेम रहता है लेकिन उसका आंसर आपको सेम नहीं मिलता, कन्फ्यूज़न हो जाता है। तो हम यहाँ पे देखिए हार्ड वर्क नहीं स्मार्ट वर्क करना है हमें, कंसेप्ट क्लियरिटी करनी है हमें, ओके, हमें अच्छा स्कोर करना है। तो हम उसी पॉइंट ऑफ व्यू से इस सीरीज़ को लेकर के आए हैं। तो इस सीरीज़ में हम थ्री टाइप के क्वेश्चंस को इंक्लूड करते हैं। एक तो वो क्वेश्चंस जो आपके चैप्टर के मेन थीम या कंसेप्ट को कवर करते हैं। ओके, कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो आपकी कोई भी क्लास हो, हर क्लास में हर सब्जेक्ट में थर्टी परसेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं और आपके बोर्ड एग्जाम में सेवेंटी फाइव परसेंट जो क्वेश्चंस होते हैं वो इन्हीं टॉपिक्स से रिलेटेड होते हैं। क्लियर? तो हमने इस टाइप के टॉपिक्स और इस टाइप के क्वेश्चंस के ऊपर फोकस किया। सेकंड जो क्वेश्चंस हमने इंक्लूड किए हैं वो है जो आपके बोर्ड एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, कंटिन्यूसली रिपीट होते रहते हैं।
लिटिल बिट लैंग्वेज चेंज हो जाती है, हर बार आपको बोर्ड एग्जाम में दिखाई देंगे, तो उन क्वेश्चंस को भी हमने इस सीरीज में इंक्लूड किया। और थर्ड टाइप के वो क्वेश्चंस जिनको आप वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस बोलते हो, ये क्वेश्चंस भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ओके, वैल्यू बेस्ड होते हैं जो एक चैप्टर के मेन थीम से निकल करके आते हैं कि ये मैसेज क्या देना चाहता है चैप्टर, क्या चीज़ है, कौन सा कंसेप्ट है जो हम तक पहुंचाना चाहता है ये चैप्टर, जो मैसेज है उससे रिलेटेड जितने आपके क्वेश्चंस बनते हैं तो उनको हम वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस कहेंगे। तो उनको भी हमने इंक्लूड किया कि उनकी इनकी भी अच्छी खासी वेटेज रहती है। ओके, तो इस सीरीज में आज का हमारा चैप्टर रहेगा आपका क्लास टेंथ Politscience का सिक्स चैप्टर है ओल्ड बुक के अकॉर्डिंग, और अगर आपकी अपडेटेड बुक है तो उसके अकॉर्डिंग बात की जाए तो ये आपका फोर्थ चैप्टर है। ओके, तो इस चैप्टर से रिलेटेड सबसे पहले हम बात करेंगे वन मार्कर क्वेश्चन की, after that we will discuss the two and three marker question, और एंड में हम डिस्कस करेंगे फाइव मार्कर क्वेश्चन को। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, लेकिन लिमिटेड से क्वेश्चंस इस चैप्टर में से बनेंगे और उन्हीं में से आपके एग्जाम में रिपीट होने वाले हैं। लेट्स बिगिन, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए वन मार्कर क्वेश्चन की हम बात करेंगे। वन मार्कर क्वेश्चन में हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा, name any two political parties of Bihar. देखिए यहाँ पे मैंने बिहार का लिया है क्योंकि बिहार आजकल चर्चा में है। यहाँ पे इस टाइप का क्वेश्चंस आपसे पूछा जाएगा, ये आ, कौन सा क्वेश्चन रहेगा कि स्टेट की Political Parties की बात करेंगे, वो डिपेंड करता है कि आपके एग्जाम के आसपास किस स्टेट में इलेक्शन हो रहे हैं। ठीक, तो अभी की अगर बात की जाए तो जैसे बिहार है चर्चा में है, महाराष्ट्र भी चर्चा में है, तो वहाँ की जो रीजनल Political Parties है उनके बारे में क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। यहाँ पे देखिए name any two political party जो बिहार, तो वो है राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी, जो लालू प्रसाद यादव की Political party है, and second one is the JDU Janata Dal United, जो कि नीतीश कुमार की Political party है। देखिए यहाँ पे यूनाइटेड हो गया, यूनाइटेड होगा U N I T E D. Okay, तो ये दो Political Parties है जो इम्पोर्टेंट है बिहार के। इसके अलावा एलजेपी लोक जनशक्ति पार्टी है, वो भी बिहार से ही है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो हम क्वेश्चन की बात करें तो सेकंड हमारा क्वेश्चन दिया गया, what is the guiding philosophy of the Bharatiya Janata Party. Bharatiya Janata Party है उसका आदर्श क्या है या उसकी गाइडिंग फिलोसफी क्या है, ये हमें बताना है। तो that is the cultural nationalism, जिसको हिंदी में कहेंगे सांस्कृतिक राष्ट्रवाद है, उसमें वो बिलीव करती है। नेक्स्ट जो हमारा थर्ड क्वेश्चन रहेगा, व्हाट इज डिफेक्शन. डिफेक्शन क्या होता है? डिफेक्शन को अगर हम कहेंगे हिंदी में तो दल बदल होता है, दल को बदल लेना। Okay, changing political party after winning the election is known as defection. चुनाव जीतने के बाद दल बदल लेते हैं लोग, पार्टी बदल लेते हैं, तो उसे डिफेक्शन या फिर दल बदल कहा जाता है। Okay, so changing political party after winning the election is known as defection. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा वन मार्कर के लिए, why is one party political system not considered good for democratic system. कि जो सिंगल पार्टी पॉलिटिकल सिस्टम है वो डेमोक्रेसी के लिए उतना अच्छा नहीं माना जाता है। क्यों नहीं माना जाता? देखिए in one party political system There is no democratic option कि वन पार्टी जो पॉलिटिकल सिस्टम होता है that has no democratic option. देखिए uh, जैसे चाइना में है, चाइना में सिंगल पार्टी सिस्टम है। अब वहाँ पे क्या हो रहा है, वहाँ पे एक ही Political party है, वही इलेक्शन जीतती है, वही इलेक्शन हारती है, वही इलेक्शन लड़ती है। अब देखिए अगर हम इंडिया में सपोज कीजिए कि एक ही Political party हो तो तानाशाही नहीं हो जाएगी, हमारे पास चॉइसेस ही नहीं रहेगी, ऑप्शन ही नहीं रहेंगे, हम किसको चुनेंगे, उसी Political party को चुनना पड़ेगा। कैंडिडेट तो होंगे हमारे सामने, उसी Political party के कैंडिडेट होंगे, क्या फ़र्क पड़ता है कौन जीते कौन हारे। ओके, सो इसे डेमोक्रेटिक नहीं माना जाता जो सिंगल पार्टी सिस्टम होता है। सो वन पार्टी सिस्टम और the single party system has no democratic option, तो हम कह सकते हैं कि ये डेमोक्रेसी के लिए हेल्दी नहीं होता। ओके, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा fifth, in which state does Shiv Sena exist as a regional political party? कौन से स्टेट में शिवसेना लगा लीजिए, एनसीपी नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी, दोनों ही चर्चा में कि कौन से स्टेट से ये दोनों Political party बिलोंग करती है, तो वो है महाराष्ट्र। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, which is the oldest political party of India? India की सबसे पुरानी Political party कौन सी है? That is Indian National Congress and that was founded way back in 1885, काफ़ी टाइम पहले। यानी कि इंडिया की ही नहीं, सिर्फ वर्ल्ड, सिर्फ इंडिया की नहीं बल्कि वर्ल्ड की भी सबसे पुरानी Political party में से एक आती है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और द इंडियन नेशनल कांग्रेस, जिसको 1885 में इसको आ, मतलब आ, कह सकते हैं कि स्थापित किया गया था। ओके, इसकी स्थापना हुई थी और ए ओ ह्यूम एक रिटायर्ड अंग्रेज अधिकारी थे जिन्होंने इसकी स्थापना की थी। उस वक्त हालांकि ये था कि चलिए इस Political party के बहाने जो इंडियन लीडर्स हैं उनको डिवाइड कर देते हैं, हालांकि आगे चल करके सबसे इम्पोर्टेंट क्रूशियल रोल प्ले किया था, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल था उसमें इस Political party ने। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो हमें क्वेश्चन दिया गया, given example of single party system. Single party system का एग्जाम्पल देना कि कहाँ पर है, that is in China. China में सिंगल पार्टी सिस्टम है, एक ही Political party होती है, वही इलेक्शन लड़ती है, वही जीतती है, वही हारती है, सेम। सेकंड नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, एट्थ क्वेश्चन दिया गया, एट्थ क्वेश्चन को देखिए, give examples of bi party system. Bi party system या फिर इसको आप टू पार्टी सिस्टम कह सकते हैं। उसके एग्जाम्पल रहेंगे UK and USA. In UK and USA only two main political parties are there. जो कंपटीशन होता है, इलेक्ट्रल कंपटीशन होता है, दो ही Political parties के बीच में रस्साकसी होती है। ओके, ऐसे बाई पार्टी सिस्टम में क्या होता है कि वहाँ पे जो दो Political party होती है, मेनली जो सीरियस कंटेस्टर होती है वो वही होती है, सरकारें उन्हीं के बीच में इंटरचेंज होती रहती है। ओके, तो UK and USA, these are the examples of the two party system और the bi party system. Now let's move to the next one. Next जो हमें क्वेश्चन दिया गया, ninth question, when was Bharatiya Janata Party formed and what is its election symbol? Bharatiya Janata Party है, इसकी स्थापना कब हुई थी, इसका इलेक्शन सिंबल क्या है, ये हमें बताना है। So Bharatiya Janata Party was फॉर्म्ड और फाउंडेड इन 1980 में इसकी स्थापना हुई थी and election symbol of BJP is lotus flower. Okay, तो देखिए 1980 में, 1980 में it was founded, Bharatiya Janata Party BJP है, उसकी स्थापना की गई थी और कमल का फूल, लोटस फ्लावर है, that is the election symbol of the BJP. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, टेंथ क्वेश्चन दिया गया। टेंथ क्वेश्चन को देखिए, what do you mean by ruling party? Ruling party कौन सी होती है? इस टर्म को, इस वर्ड को अच्छा खासा यूज किया गया इस चैप्टर में। The party that wins the election and forms the government is known as the ruling party. वो Political party जो इलेक्शन को जीतती है और गवर्नमेंट को बनाती है तो उसको हम बोलते हैं रूलिंग पार्टी। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें दिल्ली की तो Aam Aadmi Party is a ruling party. Okay, अभी करंट की बात करें, सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें तो BJP is a ruling party. Okay, जो चुनाव जीतती है और सरकार बनाती है उसे हम रूलिंग पार्टी बोलते हैं। यही इलेवेंथ क्वेश्चन है सेम कि which political party is ruling party in Delhi and at central government. AAP is the ruling party in Delhi and BJP at central level. Okay, तो ये रहेंगे हमारे इस चैप्टर के most important one marker question. Now let's move to the next segment, और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे the most important short answer type questions of this chapter, यानी कि टू और थ्री मार्कर क्वेश्चंस की बात करेंगे। यहाँ पे देखिए कि फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, name national political parties of India. India की नेशनल Political Parties के नाम बताइए। This question can be asked that name any four, name name any six, like that, ऐसे भी कहा जा सकता है आपको। तो हमें बताना है भारत की जो नेशनल Political Parties कौन सी है। तो देखिए अभी की बात करें, पहले काफ़ी टाइम नहीं हुआ कि 2019 के आसपास की बात करें तो उस वक्त सिक्स नेशनल Political Parties थी, अभी नाइन नेशनल Political Parties है। ओके, कौन कौन सी है देखिए कि at present there are the nine national political parties in India. National political parties होती है जिनका वाइड बेस होता है। ओके, जो मोर देन वन स्टेट में उनके सपोर्टर होते हैं, वोट बैंक होता है, उसे हम नेशनल Political party बोलते हैं। मोटे तौर पे मैं बता रहा हूँ। ओके, डेफिनेशन डीपली हम आगे करेंगे, तो उसको हम नेशनल Political party कहेंगे। तो ऐसी कितनी है? नाइन है अभी एट प्रेजेंट की बात करें तो। उनमें सबसे पहले Bharatiya Janata Party, that is the ruling political party of India. Second one is the Communist Party of India. Third one Communist Party of India Marxist, इसको हम बोलते हैं मार्क्सवादी बोलते हैं। ये 1925 में बनी थी और ये 1965 में, यानी कि Communist Party of India CPI है, उसी से अलग होकर के सीपीआईएम बनी है। Indian National Congress Party, that is the oldest political party of India. The Nationalist Congress Party that was formed in 1999 में कांग्रेस पार्टी से अलग होकर के बनी थी। शरद पवार की Political party है, महाराष्ट्र में इसका ज़्यादा बेस है।
उसके बाद National People's Party. National People's Party ये नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी से ही अलग होकर के बनी थी। पी ए संगमा ने अलग होकर के इस Political party को बनाया था। अब उनके बेटे जो हैं कोनार्ड संगमा, वो मेघालय के सीएम है। इसके अलावा मेघालय के अलावा नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, असम वगैरह वहाँ पर भी इनका अच्छा खासा वोट बैंक है। ये नॉर्थ ईस्ट की पहली नेशनल Political party है। Okay, NPP, National People's Party. उसके बाद जो सिक्स्थ सेवन्थ हमारी नेशनल Political party है, that is the All India Trinamool Congress Party. Okay, इनका मेन जो बेस है वो वेस्ट बंगाल में है, ममता बनर्जी जो वहाँ पर सीएम है। इसके अलावा बात की जाए तो ठीक ठाक सा वोट बैंक इनका केरला में भी है, त्रिपुरा में भी है, ओके, असम में भी कुछ वोट बैंक है। Then BSP, Bahujan Samaj Party, हालांकि बात की जाए तो लास्ट टू इलेक्शन से बेस काफ़ी हिल गया है। अभी लोकसभा में जीरो सीट है, विधानसभा की बात की जाए तो एक सीट है इनके पास, लेकिन अभी भी ये नेशनल Political party है, बहुजन समाज पार्टी। बेस यूपी में है मेनली, इसके अलावा पंजाब में, मध्य प्रदेश, राजस्थान, यहाँ पर भी अच्छा खासा वोट बैंक है। And ninth one is the Aam Aadmi Party, जिनका मेन बेस कहें तो दिल्ली और पंजाब में है। इसके अलावा बाकी स्टेट्स में भी अच्छा खासा सपोर्ट मिल रहा है। सबसे तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ने वाली ये Political party है, आप या आम आदमी पार्टी। तो ये है हमारी nine national political parties. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, what is meant by a political party, describe the three components of a political party. हमें बताना है कि Political party होती क्या है और इसके थ्री कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं। तीन कंपोनेंट होते हैं। देखिए, a group of people who come together to contest election is called a political party. देखिए, लोगों का एक समूह होता है जो एक साथ आते हैं, किसके लिए? To contest election and form government, चुनाव लड़ने के लिए वो सरकार बनाने के लिए। तो ऐसे लोगों के समूह को हम बोलते हैं political party. Group of people who come together to contest election and form government is called a political party. They have some common program और पॉलिसीज। हालांकि उनकी कुछ कॉमन प्रोग्राम या पॉलिसीज होती है जिसके साथ मोर और लेस सारे एग्री करते हैं। हर Political party की अपनी नीतियाँ होती है, ठीक। तो इसे हम कहेंगे Political party. तो दोबारा से देखिए Political party क्या होती है? A group of people who come together to contest election और form government is called a political party and they have some common program और policies. Okay, for example BJP, Congress party, Aam Aadmi Party, these are the example of the political parties. Okay, अब उसके बाद बात की जाए कि Political parties कितने टाइप की होती है, तो there are the two types of the political party. दो टाइप की होती है मेनली अगर हम बात करें, national political party like that of a BJP, Indian National Congress, Aam Aadmi Party जो ऊपर हमने बात की थी, and second one is the regional political party. Regional political parties होती है, they have the their base in the particular state only, या एक या दो स्टेट में ही उनका थोड़ा बहुत बेस होता है, तो उसको बोलते हैं रीजनल Political party. जैसे समाजवादी पार्टी होगी, जनता दल यूनाइटेड, ओके, आरजेडी हो गई, अकाली दल हो गई, तो ये रीजनल Political party में कहलाती है। उसके बाद कंपोनेंट्स की बात करें तो there are the three components of a political party. Leaders होते हैं, सबसे ऊपर के लेवल के हो गए। Leaders means these are the main active members of the political parties and these people contest the elections and form the policies and run the political party को चलाते भी यही हैं, इलेक्शन भी यही लड़ते हैं, तो उनको हम लीडर बोलेंगे। सेकंड होते हैं एक्टिव मेंबर्स। सेकंड लेवल आ गए एक्टिव मेंबर्स। एक्टिव मेंबर्स होते हैं जो हर रैली में मिलेंगे, ये कर देंगे, ये Political party ऐसा, आपको बहस करते हुए दिखाई दे जाएंगे किसी भी नुक्कड़ के ऊपर ऐसे लोग। ओके, और थर्ड होते हैं followers. Followers means these people follow the policies of that political parties and they give their vote to that political parties, हालांकि वो बढ़ चढ़ के भाग नहीं लेते। ओके, ये साइलेंट होते हैं, साइलेंट वर्कर कह सकते हैं। तो किसी भी Political party के थ्री कंपोनेंट्स होते हैं, leaders, active members and followers. Now let's move to the next one. Third जो हमारा क्वेश्चन रहेगा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में, थर्ड क्वेश्चन दिए गए, explain various party system with example. अलग अलग पार्टी सिस्टम को बताना है हमें। तो देखिए, एक होता है वन पार्टी सिस्टम और single party system. For example in China there is a single party system. It is not considered good for the democracy. Democracy के लिए इसको अच्छा नहीं माना जाता because this political party system doesn't provide any choice. कोई चॉइस विकल्प उपलब्ध नहीं करवाते। एक ही पार्टी पार्टी होती है, उसी के चुनाव लड़ना, उसी को हारना, फिर चुनेंगे किस में से। ओके, सेकंड होता है bi party system. For example in USA and UK there are the only two main political parties and they contest the elections and they uh, keep changing the political powers को चेंज करते रहते हैं, मतलब कभी किसी की पावर आ गई, कभी किसी की पावर आ गई। ओके, उसके बाद है multi party system. For example in India, Pakistan, Bangladesh, यहाँ पे बात की जाए तो there are multi party system. Multi party system की बात करें, it is most suitable for those countries which are quite diverse. जहाँ पे डाइवर्सिटी ज़्यादा होती है, विभिन्नता ज़्यादा होती है, वहाँ पर ये मोस्ट सूटेबल होती है। India is quite diverse country on the basis of the religion, region, language, culture etcetera. So we are having the multi party system. अपने यहाँ पे देखिए 750 प्लस Political party है। ओके, तो यहाँ पे सारी Political party से आज़ाद है, कोई Political party बना सकता है, इलेक्शन लड़िए, जिसको मेजोरिटी मिलेगी वो गवर्नमेंट बना लेंगे। Okay, so there are the three political party system: single party system for example in China, bi party और the two party system for example USA, UK, and multi party system for example India, Bangladesh, Pakistan etcetera. Now let's move to the next one. Next जो हमें क्वेश्चन दिया गया, why do we have a multi party system in India?
इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है, ऐसा क्यों है, ये हमें बताना है कि इंडिया में मल्टी Political party सिस्टम को अडॉप्ट किया गया, तो इसके पीछे रीज़न क्या, लॉजिक क्या, इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। फर्स्ट है provision of the wider choices, that हम कह सकते हैं कि in India, India is a diverse country and to provide the wider choices we have adopted multi party system को हमने अडॉप्ट किया है ताकि लोगों को बहुत सारे विकल्प मिले। देखिए कि इतना बड़ा देश है और इतनी डाइवर्सिटीज है, तो हर कम्युनिटी अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग वोट दे पाए या हर एरिया को अपना रिप्रेजेंटेशन मिल पाए, तो हमने ऑप्शन खुला रखा है कि कोई भी अपनी Political party बना सकता है। ठीक, so to provide the wider choices to the all sections of the society, okay, या फिर यूँ कह सकते हैं कि to provide the wider choices to the diverse population of India we have adopted multi party system को हमने अडॉप्ट किया है। ठीक, second, it allows more shades of opinion. इससे क्या होता है कि ज़्यादा लोगों के विचारों को मौका मिलता है। Okay, for example we are having the 750 political party, उसमें से अगर बात करें तो near about 40 to 50 political parties are quite serious, काफ़ी सीरियस है, जिनको अच्छा खासा वोट मिल जाता है। So it means that 40 to 50 types of opinions है we are having in the Lok Sabha. हमें उन सबको आ, मतलब उनके ओपिनियंस है वो यहाँ पर पहुँच पाते हैं, जो कि कंट्री के लिए बहुत अच्छे होते हैं कि हर एक कम्युनिटी के विचार है वहाँ पर पहुँच पा रहे हैं। Okay, so it allows more shades of opinion and that is very important for the democracy and that is very important for the representation of the diverse population. सबको मौका मिलता है अपनी बात रखने का। ओके, इसलिए भी अपना लिया। It prevents dictatorship. Multi party system always prevents dictatorship. Any political party can't dictate the government, government को डिक्टेट नहीं कर पाती है, क्योंकि वहाँ पर आमतौर पे ये होता है कि आ, किसी भी Political party को बहुत सारी सीटें नहीं मिल पाती और कई बार तो ये होता है कोलिशन गवर्नमेंट बनती है, गठबंधन की सरकार बनती है, लठबंधन की सरकार बनती है। ओके, तो वहाँ पे एक सरकार की एक Political party की नहीं चल पाती। So we have adopted multi party system to prevent dictatorship को प्रिवेंट करने के लिए हमने सोचा कि चलिए एक पार्टी है वो अपने मनमानी ना करे, इसलिए हमने कहा कि जितनी Political party जिसको बनानी है वो बनाता रहे। Fourth, it gives room for democracy. It is quite healthy for the democracy too. Democracy means the rule of the people. Democracy means the people can raise their demands, their questions, वो रेज कर सकते हैं। सो, उसके लिए ज़रूरी है कि people should have the freedom to form their political parties, होनी चाहिए ना। तो हमने कहा डन, चलिए Political party बना लीजिए। ओके, तो इसी तरीके से यानी कि पहला है कि लोगों को ज़्यादा विकल्प पर प्रोवाइड करने के लिए, सभी लोगों के अपने विचारों विचार अभिव्यक्त कर पाएँ, सभी लोग अपने विचार रख पाएँ इसके लिए, और डिक्टेटरशिप को प्रिवेंट करने के लिए कि उसको रोकने के लिए, और डेमोक्रेसी के लिए भी काफ़ी हेल्दी होता है, तो इसलिए हमने मल्टी पार्टी सिस्टम को अडॉप्ट किया।
India adopted this system because of the vast diversity and plurality in the nation. India ने, क्योंकि ये इस, ये सारी क्वालिटीज़ होती है और हमारे यहाँ पे डाइवर्सिटी ज़्यादा है, तो इसलिए हमने इस सिस्टम को अडॉप्ट किया। Okay, now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा फिफ्थ क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस की बात करें तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में फिफ्थ क्वेश्चन हमारा distinguish between regional and national political parties में हमें डिफ्रेंशिएट करना है कि क्या डिफरेंस होता है, क्या अंतर होता है इसमें। देखिए, a political party that is recognised in four or more state is a national party. कि वो Political party जो चार या चार से ज़्यादा स्टेट में मान्यता प्राप्त होती है उसे हम नेशनल पार्टी बोलते हैं। Okay, and deal with the national level issues के साथ वो डील करती है, यानी कि वो नेशनल पॉलिसीज़ की बात करती है, नेशनल मुद्दे जो होते हैं उनके ऊपर बात करती है। Okay, so a political party that is recognised in four or more state is a national party, is known as a national party, and these political party deal with the national level issues के साथ डील करती है। Okay, BJP, Congress party, Aam Aadmi party, Bahujan Samaj party, NCP, okay, Trinamool Congress, ये सभी नेशनल Political Parties हैं। और दूसरी तरफ बात करें, a political party that is active in the state level, okay, in one state only और sometimes can be in the two states. Okay, a political party that is active in the one or two state और regional level that is known as regional political party उसे कहेंगे। यानी कि एक या दो स्टेट में जो एक्टिव होती है, जहाँ पर उसका वोट बैंक, वोट बैंक होता है, तो उसे हम रीजनल Political party कहेंगे। जैसे आरजेडी की बात करें तो आरजेडी बिहार में भी है, झारखंड में भी है, तो दो स्टेट में। ऐसी सपा की बात करें तो मेनली यूपी में है, इसके अलावा थोड़ा बहुत बेस बिहार में भी है। ओके, तो इन्हें हम रीजनल Political party कहेंगे। There is, there are nine national parties in the country at present. अगर हम नेशनल पार्टीज़ की बात करें तो there are only nine national parties in the country at present, and on the other hand there are more than 750 regional parties. Regional parties है वो बहुत ज़्यादा है। ठीक, नेशनल पार्टीज़ की बात करें तो उनमें Indian National Congress, Bharatiya Janata party, Aam Aadmi party, NCP etcetera, ये एग्जाम्पल हम दे सकते हैं। रीजनल पार्टीज़ के एग्जाम्पल की बात करें तो Telugu Desam party, RJD, Samajwadi party, JDU, okay, JDS, Janata Dal secular, okay, Shiv Sena, ये सारी की सारी रीजनल Political Parties है। तो ये इस टाइप से आप इनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। Now let's move to the next one. तो ये यहाँ तक हम डिस्कस कर रहे हैं इस चैप्टर के most important short answer type question. तो इसमें देखिए कि नेक्स्ट जो सिक्स्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा, सिक्स्थ क्वेश्चन है, when was BJP formed and mention its major ideologies. देखिए जो गवर्नमेंट, जो Political Parties है वो पावर में होती है, रूलिंग पार्टी होती है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन cbse के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने के ज़्यादा चांसेस हैं। ओके, जैसे कांग्रेस पार्टी जब रूलिंग पार्टी थी तो उससे रिलेटेड उसके प्रोग्राम पॉलिसी से रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में आते थे। अभी बीजेपी रूलिंग पार्टी है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो यहाँ पे यही इसी टाइप का एक क्वेश्चन है कि when was BJP formed, BJP कब बनी और इसकी मेजर आइडियोलॉजी, इसकी विचारधारा क्या है, ये हमें बताना है। ओके, सो भारतीय जनता पार्टी और बीजेपी वॉज फाउंडेड इन 1980 में बनी थी। It was founded by reviving the earlier Bharatiya Jansangh को रिवाइव करके इसको बनाया गया था। भारतीय जनसंघ है उसी को फिर मॉडिफाई करके भारतीय जनता पार्टी बनाया गया। The Bharatiya Janata Party wants to draw the inspiration from the ancient culture and the values of India and use it to build modern and strong India. अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें, it wants to draw inspiration from the ancient culture and values of India, वहाँ से इंस्पिरेशन लेती है and use it to build a modern strong India बनाना चाहती है, लेकिन उसमें वो पीछे की जो कल्चर है, एंशिएंट कल्चर है, वैल्यूज़ है, उनको पीछे नहीं छोड़ना चाहती। In its concept of politics and nation, cultural nationalism is vital element. कि इसके जो पॉलिटिक्स या नेशन की बात करें, कंसेप्ट जो पॉलिटिक्स का है या नेशन का है, उसमें कल्चरल नेशनलिज्म है वो इम्पोर्टेंट है इनके लिए। Okay, it seeks a ban on religious conversion. ये चाहती है कि जो धर्म परिवर्तन होता है उसके ऊपर बैन होना चाहिए। It seeks a ban on religious conversion, implement a uniform civil code, इसके भी फेवर में, it is in the favour of the ban on the religious conversion and the uniform civil code, इसके फेवर में ये। ओके, तो इतना सब कुछ लिख दोगे तो काफ़ी रहेगा। यानी कि ये 1980 में बनी है, रिवाइविंग द भारतीय जनसंघ को रिवाइव करके बनाया गया इसको, और ये कल्चरल नेशनलिज्म में बिलीव करती है। It believes in the cultural nationalism, it believes to make in make the modern and strong India, इसमें ये बिलीव करती है। Okay, and it is against, it is in the favour of the ban on the religious conversation, जो कन्वर्जन है उसके ये अगेंस्ट है, and it is in the favour of the uniform civil code की ये फेवर में है। ओके, तो ये कुछ चीज़ें आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। Now let's move to the next one. Next segment की हम बात करेंगे और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर से related most important long answer type questions. ये लिमिटेड रहेंगे। इसमें देखिए कि फर्स्ट हमें क्वेश्चन दिया गया, what are the major functions of the political parties and why do we need political parties.
Political parties के मेजर फंक्शन क्या होते हैं और या फिर जो Political Parties हैं इनकी हमें नीड क्यों होती है। ठीक, एक ही बात है, काम क्या है या फिर हमें उनकी ज़रूरत क्यों है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ओके, सो काफ़ी सारी, अ, अगर हम बात करें तो आपके चैप्टर जब स्टार्ट होता है तो उसके फर्स्ट टू पेजेस में इन्हीं टॉपिक को डिस्कस किया गया। फर्स्ट अगर हम काम की बात करें कि why do we need the political parties और the what are the functions of a political party, तो पहला है to contest the election. In democracy की अगर हम बात करें, in democracy is all about the elections. In democracy people can choose their representative, they can choose their government, and to choose their representative and to choose their government we need elections. हमें इलेक्शंस की ज़रूरत होगी। And in elections generally political parties जो होती है वही कंटेस्ट करती है। Okay, so to contest the elections we need political parties. चुनाव लड़ने के लिए Political Parties की ज़रूरत होगी। इंडिविजुअल हम लड़ सकते हैं चुनाव तो, ओके, इलेक्शंस कंटेस्ट हो सकते हैं, लेकिन उसमें फिर सरकार नहीं बनेगी क्योंकि कोई पॉलिटिकल जो आइडियोलॉजी है, पॉलिसीज है, वो बन ही नहीं पाएगी। अपनी अपनी डफली, अपने अपने राग हो जाएंगे, दिक्कत आएगी। Okay, so first function of the political parties is to contest the elections. The political party is a group of the people who come together to, uh, to contest the election and to form the government. वो साथ ही इसीलिए आते हैं कि चुनाव लड़ना है। ओके, तो ये मेन फंक्शन होता है उनका। सेकंड होता है form and run the government. The political party which get the majority, वो political party which gets the majority, जिसको मेजोरिटी मिलती है, that form the government and that run the government, जो सरकार बनाती है और सरकार चलाती है। So for this function also we need the political party, वरना सरकार बनाएगी और चलाएगा कौन? ओके, उसके लिए भी Political party की नीड होती है डेमोक्रेसी में। थर्ड है रोल इन मेकिंग लॉज। देखिए कानून कौन बनाता है, इंडिया की हम बात करें, the main function of the parliament is to make the laws. Main function जो पार्लियामेंट का वो कानून बनाना है, but who is there in the parliament? Parliament में है कौन? The members of the political party. It means that we can say that, uh, the main function of the political party is also to make the laws. कानून बनाना भी उन्हीं का ही काम होता है। ओके, इसके लिए भी हमें Political party की नीड होती है, क्योंकि अगर Political party होती है तभी तो वो, अ, जो बिल होता है वो लॉ में कन्वर्ट हो पाता है, पास हो पाता है। इंडिविजुअल होते तो हो ही नहीं पाता ऐसा। Promotion of the policies and program. Each political party have some program and policies. कुछ कॉमन प्रोग्राम होता है, पॉलिसीज होता है, और they promote their program and policies, उनको वो प्रमोट करते हैं, and they ask people to vote on the name of that program और पॉलिसीज। उसके नेम पर वो वोट मांगते हैं कि भाई हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। ओके, सो ये भी एक मेन फंक्शन होता है कि लोगों के सामने प्रोग्राम पॉलिसीज लेकर के आते हैं कि हम ये करने वाले, एक विजन क्लियर करते हैं हमारा। Okay, role of opposition, those political parties which lost the election, जो इलेक्शन में हार जाती है, और यूं कह सकते हैं कि those political parties which do not get the majority, they play the role of the opposition. वो अपोजिशन का रोल प्ले करते हैं, विरोधी दल का, ओके, विपक्षी दल का रोल प्ले करते हैं। These political parties are also very important. ये जो रोल है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि these opposition parties control the ruling party को कंट्रोल करते हैं, क्योंकि ये वो मुद्दों को उठाते रहते हैं। ओके, तो इसके लिए भी हमें Political party की नीड होती है। Shaping public opinions, opposition political party generally raise the issues of the people, generally they raise question mark on the wrong policies of the government. In this way they shape the public opinion, कि लोगों के सामने वो मुद्दे लेके आते हैं, सरकारों की कमियां लेकर के आते हैं, लोगों की समस्याओं को लेकर के आते हैं। धीरे धीरे इसी तरीके से लोगों के माइंडसेट को ये चेंज करते हैं, एक तरीके से उनके जनमत का निर्माण करते हैं कि हाँ भाई क्या सही चल रहा है, क्या गलत चल रहा है। तो ये मुद्दे लोगों के पास पहुंचाता कौन है? Opposition political parties. So we can say that political parties are very important in shaping the public opinion too. Okay, because they raise the issues of the people and they raise the weakness and the wrong policies of the government too. उनको भी उठाते हैं ये। ओके, उसके बाद सेवन देखिए, link between the people and the government. Government और लोगों के बीच में ये कड़ी का काम भी करते हैं। ओके, Political parties की अगर हम बात करें तो generally they have the large access, उनका जो एक्सेस होता है, रीच जो होती है वो ज़्यादा बड़ी होती है। ओके, तो जनरली लोग जो है किसी भी छुटभैया नेता तक तो जा सकते हैं वहाँ पे, और उनकी पहुँच होती है गवर्नमेंट के साथ। तो गवर्नमेंट और जो लोग होते हैं, आम जनता होती है, उनके बीच में कड़ी का काम ये Political parties करती है। उनको जो भी इश्यूज होते हैं वो गवर्नमेंट तक पहुंचाती है। गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ को ये लेकर के आते हैं जनता के बीच में कि ये गवर्नमेंट आपके लिए ये काम करी है। ओके, तो ये इनके फंक्शंस हो गए या फिर इनकी नीड हो गई। We need political parties to contest elections, to form and run government, to make the laws for the promotion of the policies and program, to play the role of opposition, shaping public opinion and link between the people and government. Okay, तो ये सेवन है जिनको आपको एक्सप्लेन करना है। Now let's move to the next question. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर, सेकंड हमें क्वेश्चन दिया गया, what are the major challenges faced by the political parties. Political parties जो फेस करी उनमें से कुछ मेजर चैलेंजेस हमें यहाँ पे शेयर करने हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आई थिंक थ्राइस ये आपके एग्जाम में आ चुका है लास्ट सेवन टू एट ईयर्स में। तो जो राजनीतिक दल है, Political parties है, उनकी कुछ चुनौतियाँ कौन सी है, चैलेंजेस कौन सी, ये हमें बताना है। पहला देखिए, पहला जो चैलेंज है lack of the internal democracy. We need political parties in democracy because in democracy these political parties contest election, they form government. तो सारा काम कहाँ होता है? डेमोक्रेसी में होता है। डेमोक्रेसी में ये Political parties होती है, वहीं पे चुनाव लड़ती है। बट द मेन इश्यू की हम बात करें, the main challenge is that these political parties lack internal democracy, यानी कि जो डेमोक्रेसी का पिलर माना जाता है, these political parties are considered as a pillar of the democracy because these are very important for formation of government in democracy. बहुत इंपॉर्टेंट होती है political parties, but generally in practical these political parties lack internal democracy. इन खुद में ही डेमोक्रेसी नहीं होती, मतलब जो दूसरों को सिखा रहा है वो खुद में ही डेमोक्रेसी नहीं है। तो ये एक बड़ी समस्या, बड़ा चैलेंज है, because majority of the decisions की बात करें, majority of the decision in these political parties are taken by a few leader. कुछ लीडर है वही डिसीजन लेते हैं, सबसे पूछते ही नहीं है। ओके, तो एक चुनौती ये भी है कि these political parties are the pillar of the democracy, these political parties contest the elections and run the government in democracy, but these political parties do not have internal democracy. लेकिन इनमें खुद में ही इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं होती। So this one is the first and very serious challenge जो Political Parties फेस करी है। Second one is the dynastic succession. Dynastic succession को हम कह सकते हैं कि एक तरीके से परिवारवाद, इसको कहेंगे परिवारवाद। Nowadays many political parties are there which are controlled by a single family. जैसे कई सारी Political Parties है जो किसी परिवार की प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरह फंक्शन करती है। So this is also not good for the healthy democracy. In these type of the political parties, if any worker does hard work or deserve highest position, still he does not, he or she does not get that position because these are the private limited companies. काफ़ी सारी राजनीतिक दल ऐसे हैं जो जिनके ऊपर एक ही परिवार का दबदबा होता है। ओके, तो वहाँ पर कोई व्यक्ति कितना ही अच्छा लीडर बन जाए वो टॉप पे नहीं जा सकते क्योंकि तो परिवार की कंपनी है। ओके, परिवार की Political party है। तो ये जो परिवारवाद है ये दूसरी चुनौती है Political Parties के लिए। जैसे हम बात करें Akali Dal is a political party of Punjab, Badal family की Political party है। सपा की बात करें, that is the political party of the Yadav family. Okay, ऐसे ही अगर हम बात करें आरजेडी की बात करें तो ऐसी बहुत सारी Political Parties है। तो ये भी एक समस्या इनकी चुनौती है। Third one is the use of muscle power. Sometimes the people who are goons, the people who are uh, involved in the criminal activities, they get the tickets, वो टिकट ले लेते हैं, and sometimes they become able to win the elections too, और कई बार वो इलेक्शंस भी जीत जाते हैं। And when we have the such type of the people in the democracy, how we can expect from them that they are going to take the right decision? कि कई बार क्या होता है, मसल पावर का मतलब है कि जो क्रिमिनल लोग होते हैं, अपराधी किस्म के लोग होते हैं, वो Political party का टिकट ले लेते हैं, कई बार चुनाव भी जीत जाते हैं। अब इस टाइप के लोग अगर पार्लियामेंट में होंगे, स्टेट असेंबली में होंगे, तो क्या वो अच्छा सोच पाएंगे, क्या वो अच्छा डिसीजन ले पाएंगे? नहीं ले पाएंगे ना। तो ये भी एक चुनौती है, चैलेंज है कि गुंडे तत्व है वो पॉलिटिक्स में आ रहे हैं, तो इसको भी रोकना है।
थर्ड के बाद फोर्थ जो चैलेंज है that is the use of the money power. Sometimes the people use the money power in elections and with the help of the money they get the tickets and then they win the elections also. कई बार वो पान uh, पैसे की मदद से टिकटें ले लेते हैं Political party की, चुनाव भी जीत जाते हैं। And that is not fair in democracy. Democracy के लिए सही नहीं है because it doesn't ensure the right to equality, क्योंकि इससे इक्वल कंटेस्ट नहीं हो पाता। तो इसके लिए ज़रूरी है कि इस चैलेंज का भी कुछ किया जाए जिसकी हम आगे बात करने वाले हैं। ओके, तो ये भी एक चैलेंज है। एंड फिफ्थ है lack of meaningful choices. Nowadays when the elections are held, जब इलेक्शंस होते हैं we generally have the 15 to 20 options, 15 to 20 choices होती है हमारे पास, 15-20 कैंडिडेट होते हैं। But in practical we lack meaningful choices. लेकिन प्रैक्टिकली हमारे पास मीनिंगफुल चॉइसेस नहीं होती, सारे एक ही थाली के चट्टे बट्टे होते हैं, प्रोग्राम ऑफ पॉलिसीज सबकी सेम ही लगती है, इलेक्शन जीतने के बाद सबके रंग एक जैसे ही होते हैं। तो ये भी एक चैलेंजेस है कि Political Parties है वो अपनी नीतियों की बात ही नहीं करती, अब तो सिर्फ आ, सत्ता हथियानी है बाय हुक या बाय क्रुक। तो ये भी एक चैलेंज है। तो these are the five challenges which every political party is facing. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट जो हमारा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में रहेगा, थर्ड क्वेश्चन दिया गया। थर्ड क्वेश्चन हमें दिया गया कि suggest some reforms to strengthen parties so that they perform their functions well, कि कुछ ऐसे रिफॉर्म्स हमें बताने हैं जिससे कि ये पार्टी बहुत अच्छे तरीके से काम कर पाए। ओके, क्योंकि हमने ऊपर चैलेंजेस की बात की है तो उनको भी हमने देखा, तो हमें बताना है कि भाई कौन कौन से कुछ सुझाव दे दीजिए ताकि ये पार्टीज अच्छे से फंक्शन कर पाए। तो पहला देखिए एंटी डिफेक्शन लॉ, पहला जो सुझाव है या जो वर्क किया गया एंटी डिफेक्शन लॉ, हालांकि ये कानून लेकर के आए हैं। एंटी डिफेक्शन लॉ को हिंदी में कहेंगे दल बदल विरोधी कानून। जैसे हमने डिफेक्शन की बात की थी, डिफेक्शन क्या है कि after winning the election changing the political party is known as a defection. चुनाव जीता किसी पार्टी से, ए पार्टी से, और चुनाव जीतने के बाद शामिल हो गए बी पार्टी में, ये दल विदो दल बदल है ये। ओके, ये तो चीटिंग होगी ना, हमने Political party को वोट दिया था और आप तो दूसरी Political party में चले गए, that is a cheating. Okay, so anti defection law is there. Anti defection law prevents elected MLAs MPs from changing parties. It should be made more effective. हालांकि ये है तो सही, लेकिन इसको और इफेक्टिव बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी भी चेंज हो रही है Political party और उनके बारे में जब डिसीजन आता है तो तब तक गवर्नमेंट चली जाती है, पाँच साल हो जाते हैं। Okay, so anti defection laws prevents the elected MLAs MPs from changing the political parties. It should be made more effective. इसे ज़्यादा इफेक्टिव बनाने की ज़रूरत है। एक तो सुझाव हमारा ये है ताकि चेंज ना कर पाए। जैसे अभी का लॉ है वो ये कहता है कि टू थर्ड जो एम पीज़ या एम एल एज है वो पार्टी को चेंज कर सकते हैं, यानी कि अगर हंड्रेड है सीट, मेंबर उनके हंड्रेड है तो सिक्सटी सिक्स एक साथ जा सकते हैं। ओके, नाइन है तो सिक्स एक साथ जा सकते हैं, लेकिन फाइव नहीं जाएंगे, फाइव जाएंगे तो उनकी मेंबरशिप कैंसिल हो जाएगी। लेकिन जनरली ऐसा खेल खेला जाता है कि वो कैंसिल होते होते कई साल निकल जाते हैं, तब तक तो सरकार चल जाती है। ओके, तो इसको इफेक्टिव बनाने की ज़रूरत है। Second, it is mandatory for every candidate to give details of his property and criminal cases pending against him. कि अभी देखिए सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के according now it is mandatory for every candidate to give its give his detail of the property and criminal activities. जो क्रिमिनल केसेस हैं उनकी डिटेल देना ज़रूरी कर दिया है। That is also very important, कह सकते हैं काफ़ी इम्पोर्टेंट ये स्टेप लिया गया गवर्नमेंट की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। तो ये भी चीज़ें हैं जिससे कि कुछ हद तक जो हम बात कर रहे थे जो क्रिमिनल्स हैं उनके यहाँ पर आने पे रोक लगेगी। ओके, तो अभी जो मैंडेटरी किया गया कि कोई भी कैंडिडेट जो चुनाव लड़ता है ना, उसको सबसे पहले बताना होता है कि मेरे पास प्रॉपर्टी कितनी है, उसे बताना होता है उसके अगेंस्ट जो क्रिमिनल केसेस कितने पेंडिंग हैं। तो एटलीस्ट लोगों को तो पता चले ना कि हम जिसको चुनने वाले हैं वो कैसा है। ओके, सो ये करप्शन को भी कंट्रोल में लेके आएगा और जो क्रिमिनल्स पॉलिटिक्स में आ रहे हैं कुछ हद तक वो कंट्रोल में आएंगे। थर्ड है, political party should maintain a register of its members and have periodic elections for its office bearers. देखिए Political party है उनका अपना एक रजिस्टर होना चाहिए जिसमें सभी मेंबर्स के नेम होने चाहिए and should have the periodic elections for its office bearers. जैसे प्रेसिडेंट हो गए, सेक्रेटरी हो गए, इस प्रकार के जो Political Parties है उनके थ्री इयर्स या फोर इयर्स जो भी उनका कॉन्स्टिट्यूशन कहता है Political party का, उसके अकॉर्डिंग इलेक्शन होने ज़रूरी है। ऐसा होना चाहिए ताकि सबको मौका मिले और मेंबर्स का रजिस्टर होना चाहिए ताकि सभी मेंबर को वोट डालने का मौका मिलना मिलना चाहिए। तो इससे क्या होगा, ट्रांसपेरेंसी आएगी। इससे क्या होगा कि जो लैक ऑफ इंटरनल हम बात कर रहे थे, लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी, उस समस्या का समाधान हो पाएगा। तो ये हो सकता है। Political party should have one third seats reserve for women. एक सुधार ये भी है कि वन थर्ड जो सीट्स हैं, जो टिकट्स की हम बात करते हैं, that should be reserve for the women. Women के लिए रिजर्व होनी चाहिए ताकि, ताकि वीमेन है उनको भी पार्टिसिपेशन का मौका मिल पाए। The government should give parties financial aid to support their election expenses. इसके साथ साथ ये कि गवर्नमेंट को इन Political Parties को सारा खर्चा उठाना चाहिए इलेक्शन का। ओके, इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जो पुअर पर्सन है, the political parties which do not have that type of the resources, वो भी मुकाबले में आ जाएगी। ओके, तो एक सजेशन ये भी हो सकता है कि the government should give the Financial aid to support their election expenses को, जैसे उसको किसी भी फॉर्म में हो सकता है। Okay, people should put pressure on the political parties through the petitions, publicity and agitation. इसके साथ साथ people should also take part actively in the indirect politics में। डायरेक्ट में नहीं आना तो इनडायरेक्ट में उनको पार्टिसिपेट करना चाहिए। And they should put pressure on the political parties through the petition डाल दिया, पब्लिसिटी के थ्रू या एजिटेशन के थ्रू, तो उनको भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहिए। जब भी गवर्नमेंट कोई गलत स्टेप उठाती है तो उसके खिलाफ लोगों को खड़ा होना चाहिए ताकि गवर्नमेंट ठीक से काम कर पाए, Political party ठीक से काम कर पाए। ओके, तो ये कुछ सजेशन रहेंगे। तो ये था हमारा चैप्टर और इस चैप्टर से related most important questions. I hope सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर फिर भी आपके कोई क्वेश्चन क्यूरीज रहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। इसके अलावा आप हमसे जुड़ सकते हो टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर। टेलीग्राम पे जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, geography guru चैनल है, जहां पर आपको पीडीएफ वगैरह हम अवेलेबल करवाते हैं, सैम्पल पेपर वगैरह शेयर किए जाते हैं, तो वहाँ पे आप कनेक्ट हो जाइए। इंस्टाग्राम पर भी आप कनेक्ट हो सकते हो, जहाँ पर भी आप कमेंट करोगे, मैसेजेस वगैरह करोगे तो ट्राई करेंगे कि आपको तुरंत में रिप्लाई दे दिया जाए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.